नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय मित्रों और साथियों, दुनिया का हर शौक पाला नहीं जाता और कांच के खिलौनों को उछाला नहीं जाता। मेहनत करने से, मेहनत करने से मुश्किल हो जाती है आसान, क्योंकि हर काम तकदीरों पर टाला नहीं जाता। परिश्रम पे ध्यान दो। पसीना बहुत सी परेशानियों को हल करता है साथियों। नमो नारायण। और बात करते हैं आज के राशिफल की। गुरुवार 14 अक्टूबर 2021 के राशिफल की बात करूंगा, लेकिन उससे पहले आप लोगों से निवेदन करना चाहता हूं। आप लोग मेरे से बात करना चाहते हैं, आप लोग चाहते हैं कि मैं आपसे बात करूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए आपसे संपर्क करूं, तो ये जो दोनों नंबर नीचे आ रहे हैं, इन नंबरों पर आप अपना नाम, अपनी जन्म तारीख, अपना जन्म समय और अपना जन्म स्थान और अपनी समस्या आप व्हाट्सएप कर दीजिए। ये लोग आपसे बात करेंगे और आपको बताएंगे कि मेरे से कैसे बात हो सकती है। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, gurumantra with daati maharaj पर सूर्य का नीच राशि तुला में प्रवेश सावधानी का संकेत दे रहा है। इस पर मैंने वीडियो डाला है, इसको जरूर देख लेना, क्योंकि 17 अक्टूबर से 16 नवंबर तक सूर्य स्वयं तुला राशि में रहेंगे और ये अच्छा नहीं माना जाता है। इस पर सावधानी अपेक्षित है। तो इसका वीडियो मैंने gurumantra with daati maharaj के चैनल पर डाल दिया है, इसको आप देख लेना। नमन। अब बात करते हैं आज के पंचांग की। आश्विन शुक्ल पक्ष की नवमी, विक्रम संवत 2078, आश्विन मास की 29 प्रविष्टि, शक संवत 1943 आश्विन 22, तदनुसार गुरुवार 14 अक्टूबर 2021 सूर्य उदयकालीन तिथि है नवमी, तिथि का समाप्ति काल है शाम छह बजकर बावन मिनट, अगली तिथि दसवीं लगेगी। सूर्य उदयकालीन योग है धृति योग, योग का समाप्ति काल है 15 अक्टूबर सुबह एक बजकर छियालीस मिनट पर। सूर्य उदयकालीन करण बालव करण है, करण का समाप्ति काल सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट पर, अगला करण कौलव लग जाएगा। 14 अक्टूबर का सूर्योदयकालीन नक्षत्र उत्तर आषाढ़ा नक्षत्र, नक्षत्र का स्वामी सूर्य, नक्षत्र का जो समाप्ति काल है प्रातः नौ बजकर छत्तीस मिनट पर, अगला नक्षत्र श्रवण और श्रवण नक्षत्र में का जो स्वामी वो चंद्रमा है। चंद्रमा आज मकर राशि में और स्वयं के नक्षत्र में दिन भर संचरण करेगा साढ़े नौ बजे से। आज के जो ग्रह योगा योग है, प्रातःकालीन लगन, कन्या लगन, लगन में सूर्य, मंगल और बुध संचरण कर रहे हैं। चंद्रमा, गुरु और शनि मकर राशि में संचरण कर रहे हैं, शुक्र और केतु वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं, राहु वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं। आज का अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से लेकर बारह बजकर तीस मिनट, यानी ये जो अड़तालीस मिनट है, ये आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने का सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ मिले उसे अभिजीत मुहूर्त में करना चाहिए और यह अभिजीत मुहूर्त प्रभु श्री हरि को बहुत प्रिय है। आज का लाभ का चौगड़िया दोपहर बारह बजकर सात मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर एक बजकर तैंतीस मिनट के आसपास तक रहेगा। अमृत का चौगड़िया दोपहर एक बजकर तैंतीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजे तक रहेगा और शुभ का चौगड़िया शाम चार बजकर छब्बीस मिनट से लेकर शाम पांच बजकर बावन मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है दोपहर डेढ़ बजे से लेकर तीन बजे तक है। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया है। सलाह मेरी और मर्जी आपकी है। बात करते हैं आज की यात्रा की। दक्षिण दिशा की यात्रा कारोबार की दृष्टिकोण से शुभ और मंगलमय रहेगी। और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व साबुत जीरा चबाते हुए यात्रा पे जाएंगे तो कष्ट कम आएगा। प्रिय दर्शकों और मित्रों और साथियों, समय, साधन और परिस्थितियां में बहुत बदलाव आ गया है। आप किसी भी दिशा में यात्रा करें कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, आज के दिन जब यात्रा पे घर से बाहर निकले तो सात कदम दक्षिण दिशा की ओर चलें। तत्पश्चात कुल देवता, इष्ट देवता और पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय कामना के साथ राइट टर्न ले और यात्रा पे निकल जाएं, कष्ट कम आएगा। आज नवमी है, नवरात्रा का अंतिम दिन है। आप सभी को नवरात्रों की नवमी की हार्दिक शुभकामनाएं। गुरुवार चौदह अक्टूबर शाम छह बजकर चौवन मिनट से लेकर ग्यारह बजे तक का नामकरण संस्कार का एक अच्छा मुहूर्त है, ये देख जरूर लीजिएगा, ये टाइम बहुत अच्छा है। अब मैं आपको अंकों की रहस्य दुनिया में दुनिया में लेके चलता हूं। क्या कहते हैं अंक आपके लिए? तो यदि आज आपका जन्म है या फिर शादी की सालगिरह, यानी चौदह अक्टूबर आपका जन्मदिन या शादी की सालगिरह, तो daati maharaj की ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। शनि भगवान आपकी रक्षा करे, आपका जीवन खुशियों से भरा रहे। शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। चौदह अक्टूबर आपकी शादी की सालगिरह है। एक उपाय आप लगातार करते रहना आपके लिए बड़ा शुभ। हर बुधवार को किन्नर को हरी वस्तु का दान देना बड़ा शुभ रहेगा, ये देख लेना। या फिर गाय को हरा चारा या पालक अपने हाथ से खिलाइएगा, जीवन की बहुत सी पारिवारिक बाधाओं से आपको छुटकारा मिलेगा। चलते हैं अंकों की रहस्य में दुनिया में। यदि चौदह अक्टूबर आपका जन्मदिन है, चौदह और को जोड़िए, एक और चार पांच हुए, यानी मूलांक आपका पांच हुआ और मूलांक पांच का जो स्वामी ग्रह है वो बुध है। और आप एक परिवर्तनशील स्वभाव वाले व्यक्ति हैं। आप समय काल परिस्थिति के अनुसार खुद को ढाल लेते हैं, ये आपके स्वभाव की सबसे बड़ी खासियत है। आप दूसरों के बीच में अपनी अमिट छाप छोड़ते हैं। पारिवारिक रिश्ता हो चाहे कारोबारी मसले हो, आप हमेशा अपना दिमाग से सोचते हैं और मित्रता भी अपना काम निकाल लेते हैं। आप कुशाग्र बुद्धि, चतुर स्वभाव, कई विद्याओं का ज्ञान, आर्थिक स्थिति आपकी सुधर, आप अपनी बुद्धि और बल पर पैसा कमाते हैं। स्वभाव हंसमुख है, मिलनसार है। सामान्य रूप से आपका गृहस्थ जीवन सुखी रहता, परंतु आपके रिश्ते अस्थायी रहते हैं। विवाह को लेकर कई बार थोड़ी सी परेशानियां हैं, एक से अधिक विवाह की संभावना भी देखी गई है। आपके मित्रों की संख्या ठीक रहती है, क्योंकि आप लोगों में लोकप्रिय बहुत होते हैं। घर परिवार और अन्य पारिवारिक सदस्य आपके संबंध ठीक ठाक रहते हैं। संतान पक्ष को लेकर आपको कुछ चिंताओं का सामना करना पड़ता है। आपकी आय के एक से अधिक साधन होते हैं। अगर आप नौकरी करते हैं तो साथ में छोटा मोटा साइड बिजनेस जरूर करते हैं। आपकी ताकत है खोजी व्यक्तित्व, नई नई चीजें सीखने की प्रवृत्ति, लचीला स्वभाव, एक समय में अपनी ऊर्जा को कई रूपों में इस्तेमाल करने में सक्षम, बातचीत करने में कुशल और सामाजिक व्यक्तित्व। आपकी कुछ कमजोरियां हैं, टाल टाल मटोल वाला रवैया, समय अनुसार अपना पादा पाला बदलने की आदत, नई चीजों को खोजते खोजते कभी दिशाहीन हो जाना, लोगों का विश्वास हासिल नहीं कर पाना और बेचैन स्वभाव, ये आपकी कमजोरी, इस पर आपको काबू करना चाहिए। बुधवार के दिन गणपति के सिंदूर चढ़ाना आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा और बुधवार के दिन गणपति जी को दुर्वा अर्पित करना बड़ा लाभ। और जिस दुर्वा में ग्यारह गांठ हो या इक्कीस गांठ हो, यदि ये दुर्वा बुधवार के दिन आप चढ़ाते हैं तो आपके सारे कष्ट दूर होंगे। नमो नारायण। अब बात करते हैं सिद्धांतों की, और आपको सीखना चाहिए मित्रों और साथियों, ज्योतिष के अद्भुत सिद्धांत है। लगन कुंडली, मैन लगन कुंडली होती है। जातक की जन्म कुंडली में लगन का स्वामी केंद्र स्थान में अथवा त्रिकोण स्थान में बैठ जाए और उच्च का होकर बैठ जाए या स्वराशि बैठ जाए या मित्र राशि बैठ जाए, जातक के लिए बहुत अच्छा फलदायी होता है। जातक जीवन में सफलता हासिल करता है और मेहनत का पूर्ण फल उसे प्राप्त होता है। ये अद्भुत सूत्र है, सफलता मिलती है उसे। देवगुरु बृहस्पति पंचमेश के साथ किसी भी केंद्र स्थान या लगन या चौथे या सप्तम या दसम स्थान में युति संबंध स्थापित कर ले, ध्यान रखना, देवगुरु बृहस्पति पंचम स्थान, पंचम के साथ, पंचमेश के साथ, पंचम भाव के साथ, स्वामी के साथ केंद्र में विराजमान हो, दृष्टि संबंध या युति संबंध, संतान सुख में बाधाओं का संकेत नजर आता है। ये मैंने देखा, आप देख लेना। संतान की प्राप्ति बहुत देर से होती और कभी-कभी संतान सुख में कमी भी आ जाती है। ये कुछ ऐसे सूत्र है जिसपे मैंने काम किया, आप भी इसको देखिएगा। यदि जातक की जन्मकुंड में सप्तमेश लगन भाव में बैठा हो, ऐसा व्यक्ति का अपने जीवन साथी के प्रति बहुत झुकाव होता है। जीवन पर्यंत अपने जीवन साथी के साथ वो समर्पण भाव से रहता है, तन मन धन अपने पार्टनर के प्रति वो समर्पित कर देता है, रिश्तों की कदर करता है। इस सूत्र को भी आप देख लेना। नमूना अब चलते हैं नक्षत्र विज्ञान की दुनिया में। क्या कहते हैं आपके नक्षत्र, आपके लिए बात करूंगा आपके राशिफल की, और सबसे पहले मेष राशि की। और मेष राशि की चर्चा करूं उससे पहले बताना यह चाहता हूं कि राशिफल आपके नाम राशि, आपकी चंद्र राशि पर आधारित है।
मेष राशि वालों, दसम भाव में चंद्रमा के नक्षत्र में आज चंद्रमा का ही संचरण है। समय लाभ, सफलता, खुशी, प्राप्ति का संकेत दे रहे हैं। नौकरी में, व्यवसाय में, कामकाज में आज अनुकूलता रहेगी। जो एक उदासी थी, एक मायूसी थी, एक परेशानी, उस मायूसी और उदासी से छुटकारा मिलेगा। महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होंगे, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा और स्वास्थ्य और उत्साह बढ़ेगा। आर्थिक लाभ से मानसिक प्रसन्नता बढ़ेगी, कामकाज की स्थिति सुदृढ़ रहेगी और जॉब में स्थिरता आएगी। प्रमोशन हो सकता है, परिवर्तन हो सकता है, उन्नति के अवसर प्राप्त हो सकते हैं। आज आप विद्यार्थी हैं, युवा हैं, तो शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में अच्छे लाभदायक परिणामों का संकेत नजर आ रहा है। स्वास्थ्य विद्यार्थी और युवाओं का अच्छा रहेगा, अपनों का साथ मिलेगा। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में लाभ की प्रबल संभावना है। क्या करें? अपनों के साथ, उच्च अधिकारियों के साथ मेलजोल बढ़ाइए। क्या ना करें? स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही नहीं करें। आपका लकी अंक है सेवन यानी सात और लकी कलर है आपका ऑरेंज, नारंगी रंग। आज आपको आपका भाग्य है वो सत्तर प्रतिशत लाभ देगा, सत्तर प्रतिशत भाग्य आपको लाभ देगा। क्या उपाय करें? तो मेष राशि वालों, श्रद्धानुसार साबुत मसूर सफाई कर्मचारी विधवा महिला को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन और बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों नवम भाव में स्वराशि चंद्रमा का संचरण लाभ और सफलता का संकेत दे रहे हैं। कैरियर संबंधी मसले, नौकरी संबंधी के मसले, व्यवसाय संबंधी मसले और पारिवारिक मसले आज आपके पक्ष में अच्छा संकेत दे रहे हैं। व्यवसाय में परिश्रम का पूर्ण लाभ प्राप्त होगा, घरेलू आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, पारिवारिक समस्या का समाधान मिलेगा और नौकरी में अनुकूलता आएगी। आज उच्च अधिकारी और प्रशासनिक अफसरों का पूर्ण सहयोग रहेगा और राजनेता और प्रशासनिक अफसरों को आज वर्चस्व में बढ़ोतरी मिलेगी। हाँ, कुछ बातें जिस पर ध्यान रखना है, दूसरों की बातों में आने से बचना होगा। प्रत्येक कार्य में विवेक लगाना बहुत जरूरी होगा। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, शिक्षा और कैरियर के संबंध में यदि आपसे इतना ही कहना चाहूंगा, परिश्रम का पूरा फल मिलेगा, परीक्षा परिणाम अच्छे रहेंगे, प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिलेगी, उच्च शिक्षा के क्षेत्र में लाभ मिलेगा और दिन अच्छा बीतेगा। क्या करें? बस माता पिता की आज्ञाओं का पालन करें। क्या ना करें? स्वजनों के हित की अनदेखी ना करें। आपका लकी अंक है दो और लकी कलर है आज वक्त पिंक यानी गुलाबी। भाग्य आपको आज पैंसठ प्रतिशत सपोर्ट कर रहा है। वृषभ राशि वालों, जो बतासे होते हैं ना, सफेद सफेद जो बतासे, कन्याओं में बतासों को बांट के देखिएगा, कष्ट कम होगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि को। मिथुन राशि वालों के लिए चंद्रमा अष्टम भाव से संचरण कर रहा है। ये अलग बात है कि चंद्रमा को अष्टम का दोष नहीं लगता है कि वो मन का कारक है। सूर्य और चंद्रमा को अष्टम का दोष नहीं लगता, लेकिन गोचर में अष्टम भाव का चंद्रमा अच्छा संकेत नहीं देता है। आज सावधानी अपेक्षित है। अप्रत्याशित घटनाओं का योग है, दुर्घटनाओं की संभावना है और कोई धोखा कर सकता है या कोई कानूनी मसला आपको परेशान कर सकता है, लापरवाही नहीं करें। ग्रह गोचर की प्रतिकूलता से मानसिक तनाव है, कोई व्यक्तिगत समस्या मन को व्यथित कर सकती, स्वास्थ्य कुछ ढीला रह सकता है। अपनों से व्यवहार करते समय वाणी पर संयम रखना बहुत जरूरी है और कार्य क्षेत्र में लोगों के भरोसे नहीं रहना, क्योंकि आश्वासन फलीभूत नहीं हो। मित्रों और साथियों, आप विद्यार्थी हैं, आप युवा है, शिक्षा और कैरियर को लेकर लापरवाही आपको नुकसान दे सकती है। क्या करें? बुजुर्गों की आज्ञाओं की अवहेलना नहीं करिए, नीति नियम सिद्धांतों का पालन करिए, अनैतिक कार्य से अपने आप को दूर रखिएगा। आज क्या ना करें, पूंजी निवेश ना करें। आपका लकी अंक है एक और लकी कलर है आपका आज सफेद यानी व्हाइट। अष्टम भाव में चंद्रमा है, भाग्य आज आपको मात्र 35% लाभ देगा, लापरवाही नुकसान देगी। ओम विघ्न हर्ताय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए गणपति के श्री चरणों में आज हरे हरे मूंग, श्रद्धानुसार हरे मूंग हरे कपड़े में बांध कर रखना लाभकारी रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं कर्क राशि। चंद्रमा सोम के नक्षत्र में आप संचरण कर रहा है। कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन बड़ा शुभ और बड़ा ही लाभदायक रहेगा। मन बड़ा संतुलित रहेगा, मन में संतोष रहेगा, निर्णय क्षमता अच्छी रहेगी, अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा और पारिवारिक सहयोग मनो अनुकूल रहेगा। कर्क राशि वालों, सप्तम भाव का चंद्रमा लाभ और सफलता का संकेत दे रहा है। ग्रह गोचर की जो शुभ दृष्टि वे अनुकूल फलों को देने में समर्थ है। नौकरी में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, घर परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे, साझेदारी कार्य में विशेष लाभ की प्राप्ति का प्रबल संकेत और दाम्पत्य जीवन बड़ा अनुकूल रहेगा। जीवन साथी के साथ आज आमोद प्रमोद और खुशी में समय व्यतीत होगा। आप विद्यार्थी हैं, युवा है, शिक्षा के क्षेत्र में जो बाधाएं हैं, जो परेशानियां हैं, उस कष्ट से छुटकारा मिलेगा और आपको लाभ मिलेगा। क्या करें, थोड़ा सा अधिकारी वर्ग को अपने साथ मिलाकर चलाएं या अधिकारियों की बात को समझे और उनके साथ चलें। क्या ना करें, किसी से शत्रुता नहीं करें। आपका लकी अंक दो है और लकी कलर आपका व्हाइट है। भाग्य आपके पक्ष में सत्तर प्रतिशत लाभ का संकेत दे रहा है। नमनन कर्क राशि वालों, दूध का दान देना आज कंजकों को बड़ा शुभ रहेगा। यानी नौ वर्ष की कन्या उम्र की उम्र से कम है, नौ वर्ष से कम उम्र की कन्याओं को दूध का दान देना अच्छा रहेगा। नमनन और बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों, समय अनुकूल सितारों का शुभ संकेत। चंद्रमा छठे भाव में संचरण कर रहा है और आज चंद्रमा अपने ही नक्षत्र में संचरण कर रहा है। मनोकामना पूर्ण होने का सुअवसर प्राप्त होगा। समय अनुकूल है, सुबह भाग्य आपकी पक्ष में करवट ले रहा है। आर्थिक समस्याओं का समाधान मिलेगा और स्नेह संबंधों में मधुरता बनी रहेगी। आप राजनीति के क्षेत्र में आप ऊंचा उच्च प्रशासनिक अफसर हैं तो आज नई जिम्मेवारी प्राप्त हो सकती है या पद और प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी हो सकती है। सरकारी कार्य संपन्न होंगे, दिन अच्छा बीतेगा। विद्यार्थी और युवाओं के लिए सारे कष्ट मिटेंगे और शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। क्या करें, नई जिम्मेदारी को स्वीकार करें। क्या ना करें, दूसरों के कार्य में रुकावट नहीं डालें। आपका लकी अंक है तीन और लकी कलर है आपका पर्पल। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर प्रतिशत लाभ का संकेत दे रहा है। नमनन और बात करते हैं उपायों की। आज श्रद्धानुसार गेहूं निर्धन गरीब विधवा स्त्री को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमनन बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वालों पंचम भाव में स्वराशि में स्वयं के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण सफलता का पूर्ण संकेत दे रहा है। परिस्थितियों में सुधार होगा, जॉब को लेकर उठापटक शांत होगी और व्यापार में लाभ होगा। पारिवारिक कलह से छुटकारा मिलेगा और संतान पक्ष अनुकूल रहेगा।
संतान संबंधी समस्याओं में आज राहत महसूस करेंगे। धार्मिक यात्राओं का योग भी है। पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा, जीवन साथी अनुकूल रहेंगे और उनके सहयोग से कार्य संबंधी मसले भी हल होंगे। बस थोड़ा सा अनावश्यक खर्चों से बचना है। आप विद्यार्थी युवा हैं, नक्षत्र गणना शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में इस बात का संकेत दे रही है कि भाई अपनों की बात तो माननी होगी तभी सफलता मिलेगी। शिक्षकों की बात पर गौर करना पड़ेगा तभी सफलता मिलेगी। क्या करें, अपनों की जरूरत पर ध्यान दीजिए। क्या ना करें, शेयर मार्केट में या गैम्बलिंग में धन ना लगाएं। आपका लकी अंक पांच है और लकी कलर आपका हरा है, यानी ग्रीन कलर आपको शुभ करेगा। भाग्य आपके पक्ष में साठ प्रतिशत सपोर्ट कर रहा है, लाभ का संकेत दे रहा है। नमनन कन्या राशि वालों, ओम गंग गणपति नमः इस मंत्र का जाप करते हुए आज जितना बांट सको हरी इलायची बांटो, सफलता आपके साथ रहेगी। नमनन बात करते हैं तुला राशि। चौथे भाव में चंद्रमा का संचरण इस बात का संकेत दे रहा है कि अपनों को साथ रखना पड़ेगा। पारिवारिक कलह नहीं हो, इससे बचना पड़ेगा। विवादित सौदों में पूंजी निवेश नहीं हो, प्रॉपर्टी विवादित कोई हो उसमें हाथ नहीं डाले, नुकसान हो सकता है। सितारों की चाल प्रतिकूलता का संकेत दे रही, अपनों का सहयोग नहीं मिलेगा। कार्य क्षेत्र में बाधा उत्पन्न होगी, धन का अपव्यय है, यात्रा में कष्ट है, हानि है और पारिवारिक कलह से मन में निराशा है। स्वास्थ्य प्रभावित होगा आज। विद्यार्थियों और युवाओं को शिक्षा के क्षेत्र में सफलता के लिए कड़ी मेहनत और कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। क्या करें, कार्य संबंधी गोपनीयता बनाकर रखें। क्या ना करें, अपनों के साथ मतभेद नहीं रखें। आज का जो लकी का अंक है वो टू है और लकी जो कलर है वो पिंक है, गुलाबी है। भाग्य आपके पक्ष में आज चालीस प्रतिशत लाभ का संकेत दे रहा है। तुला राशि वालों, चावल का दान देना बड़ा शुभ रहेगा। नमनन बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों के लिए चंद्रमा तीसरे भाव में सोम के नक्षत्र में संचरण कर रहा है। साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी, मनोबल अच्छा रहेगा, उमंग उम्मीद सफलता की ओर आगे लेके जाएगी। आर्थिक प्रश्न में सुधार होगा, जो आपने सोचा वो पूरा होगा। पारिवारिक स्थिति उत्तम रहेगी, स्वजनों का सहयोग मिलेगा और धन लाभ होगा। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, बाधा परेशानी मायूसी से मुक्ति मिलेगी और कैरियर और शिक्षा के क्षेत्र में सफलता आपका दामन चूमेगी। क्या करें, पुराने लोगों से अपना मेल जोल बढ़ाइए। क्या ना करें, प्रियजनों से झूठ ना बोले। लकी अंक है टू और लकी कलर है आपके लिए रेड। भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट यानी पचासी प्रतिशत लाभ का संकेत दे रहा है। आज अपने घर में घी का दीपक जलाइए और बजरंग बाण का पाठ करें, आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। और बात करते हैं धनुराशि की। धनुराशि वालों, दूसरे भाव में सोम के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण खुशी का संकेत दे रहा है। आप प्रशासनिक अफसर हैं, आप राजनेता हैं, आप उच्च पदों पर विराजमान हैं, आज सफलता आपके साथ है। अपनी उच्च महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति का प्रबल संकेत नजर आ रहा है और व्यवसाय में लाभ मिलेगा। आय के साधन उपलब्ध होंगे। जो आपकी कमिटमेंट है वो कमिटमेंट आज पूरे होंगे। पारिवारिक वातावरण खुशियों से भरा रहेगा। लाभदायक यात्राओं का योग भी है। हाँ, एक बात का ध्यान रखिएगा, अति सर्वत्र वर्जिता, अति नहीं करना, इस बात का ध्यान रखना। क्या करें, कामकाज का क्षेत्र, शिक्षा का क्षेत्र, नौकरी का क्षेत्र, नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही है कि धरातल पर खड़े होकर निर्णय लेना अच्छा रहे। क्या ना करें, शत्रु को कमजोर ना समझे। आपका लकी अंक है सिक्स यानी छह और लकी कलर है ग्रीन यानी हरा। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ प्रतिशत सपोर्ट कर रहा है, लाभ का संकेत दे रहा है। आज पका हुआ पपीता किसी गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं मकर राशि। लगन भाव में चंद्रमा का संचरण और भी स्वराशि स्व नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण अच्छा लाभ का संकेत है। ग्रह गोचर पुनः अच्छा है और भाग्य आपके पक्ष में कर और आज व्यवसाय को लेकर आप भाग्यशाली रहेंगे। लाभ मार्ग प्रशस्त होगा, परिश्रम का उचित उचित फल प्राप्त होगा, मन प्रसन्न रहेगा, पुराने मित्रों से मिलन होगा, कारोबार संबंधी मसले हल होंगे और सामाजिक वर्चस्व बढ़ेगा और राजनीति और प्रशासनिक क्षेत्र में कार्यरत लोगों के लिए बहुत उत्तम समय है। आप विद्यार्थी, आप युवा हैं तो नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही है कि शिक्षा के क्षेत्र में प्रयास सार्थक सिद्ध होंगे, पढ़ाई में मन लगेगा। कोई विभागीय परीक्षा है, कोई प्रतियोगी परीक्षा है, कोई परीक्षा प्रणाली अपनी एग्जाम है आपके, तो आपको सफलता के अच्छे अवसर मिलेंगे। क्या करें, कार्य क्षेत्र में पैनी दृष्टि रखना बहुत जरूरी है और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, कार्य संबंधी गोपनीयता को भंग ना करें। आपका लकी अंक है सेवन और लकी कलर आपका ग्रे। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी प्रतिशत सपोर्ट कर रहा है, लाभ का संकेत दे रहा है। आज देसी चने किसी गरीब निधन विधवा स्त्री को दान में दीजिएगा, उम्र साठ साल से ऊपर होनी चाहिए। नमनानु बात करते हैं कुंभ राशि की। बारहवें भाव में चंद्रमा का संचरण हलचल का संकेत दे रहा है, मन बेचैन रहेगा, अनावश्यक भ्रम भ्रांति और संशय के रहेंगे, संशय से बात आना पड़े और संशयात्मा विनशते। आज मन में संशय होगा तो बड़ा नुकसान हो जाएगा, इससे बचना, तर्क और वितर्क से दूर रहना। दलीलें आज आपको परेशानी में डाल देगी, आपको दलील देना ही नहीं, मौन रहिए और अपने काम पे ध्यान दीजिए, सफलता मिल जाएगी। और नहीं ध्यान दिया तो खर्चा बढ़ेगा। आज कार्य क्षेत्र में कर्मचारियों का सहयोग लेना बड़ा मुश्किल है, इसलिए मेहनत करनी होगी। यात्रा में कष्ट है, अस्पताल पे खर्चा हो सकता है, परिवार में कलह भी है। आप विद्यार्थी युवा है, आज सावधानी का संकेत नजर आ रहा है, लापरवाही नुकसान दे जाएगी। क्या करें, कार्य क्षेत्र पर अपनों के साथ बैठकर विचार विमर्श करके आगे बढ़े। क्या ना करें, जो अपने साथी है उनसे तकरार नहीं करें। लकी अंक आपके लिए फाइव और लकी कलर आपका स्काई ब्लू। कुंभ राशि वालों, सरसों का तेल किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। भाग्य आपके पक्ष में चालीस प्रतिशत लाभ का संकेत दे रहा है। नमनन बात करते हैं मीन राशि। मीन राशि वालों, ग्यारहवें भाव में स्व नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण, बले बले लाभ का संकेत, खुशियों का संकेत, सफलता का संकेत, काम बनेंगे क्योंकि भाग्य आपके पक्ष में कर समय शुभ है और उत्तम है और मनोबल ऊंचा रहेगा। बिगड़े हुए कार्य शीघ्रता से संपन्न होंगे, प्रचुर मात्रा में धन लाभ होगा, दाम्पत्य जीवन सुखी होगा, मनोरंजन के अवसर प्राप्त होंगे और आवश्यकताओं की पूर्ति होगी। विद्यार्थी और युवाओं के लिए आज लाभ ही लाभ है। क्या करें, कार्य को संपन्न करने के लिए परिवार का साथ लीजिए। क्या ना करें, अपनों की इच्छा का अनादर ना करें। लकी अंक है सेवन और लकी कलर है येलो।
आज भाग्य आपकी पक्ष, पक्ष में 80% लाभ का संकेत दे रहा है। नमो नारायण। आज पीले वस्त्रों का दान देना बड़ा शुभ और बड़ा ही कल्याणकारी रहेगा। नमो नारायण। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो नक्षत्रों पर आधारित। पुनः निवेदन, विचार है मेरे, लादने का कोई स्वभाव नहीं, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। लोकेश कुमार जी का सवाल है और लोकेश जी दिल्ली से ही हैं कि जीवन में संतुलन, मंगलमय वातावरण के लिए क्या उपाय करें कि जीवन संतुलित रहे। पारिवारिक वातावरण, कारोबारी वातावरण, नौकरी का वातावरण संतुलित बना रहे तो हम करें क्या? भाई गुरुवार का दिन है और आज के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत आप सभी लोग बरगद की वृक्ष की जड़ में मीठा दूध अर्पित करिएगा और मीठे दूध में चीनी की जगह मिश्री मिलाएगा और वहां चंदन की धूप जलाए। लगातार 21 गुरुवार आप करके देखिएगा, एक संतुलन आएगा, एक बैलेंस आएगा और परेशानी से मुक्ति मिल जाएगी। नमो नारायण। अमृतसर से सवाल है और सवाल किया है अमित सिंह जी ने कि आंखों में जलन बहुत रहती है, कमजोर दृष्टि है, बड़ी दिक्कत है, मैं दवा करवा रहा हूं, डॉक्टरों को दिखा रहा हूं, कोई नुस्खा हो तो daati maharaj बताइए। देखिए भाई, आंखों को लेकर नुस्खा ज्यादा अपनाना नहीं चाहिए क्योंकि आंखें नैन है तो शैन है भाई, इसलिए अच्छे आयुर्वेद से बात करिए, चिकित्सा करवाइए तो अच्छा रहेगा। हाँ, यदि दृष्टि कमजोर है तो नीम के जो फूल होते हैं ना, उसे छाया में सुखा दीजिए, जितने फूल उतनी कलमी सोरा बारीक पीस ले और कपड़ छान कर लीजिएगा, एकदम साफ, अंक कण नहीं होना चाहिए। प्रतिदिन रात को सलाई से आंख में काजल की तरह लगा के देखिए, थोड़े दिन में जलन और दृष्टि में परिवर्तन जरूर आएगा। लेकिन फिर भी सेकंड ओपिनियन लेना है ना भाई। नमन, कोई भूल हो गई तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं, और ये मेरा अहंकार नहीं है क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।